आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ और जहां q जो है not equal to 0 होना चाहिए महला फ्रेक्शन में लिखना चाहिए तो देखो क्या कर सकते हैं यह तो फ्रेक्शन में already है तो इसको अभी छोड़ो 1.2 पर रिहां देते हैं 1.2 और इसके पर यह बाहर है इसको ब्रेक करने का तरीका क्या होता है पॉइंट से पहले जो लिखा उसे as it is लिख दो प्लस लगा दो बीच में पॉइंट की जगह है अब देखो 2 है पॉइंट की बाद जो भी हो उसे लिखो और उसके denominator में क्या लिखेंगे है अब देखो 2 के उपर बाहर है मालब एक डिजट की उपर बाहर है वस तो सिंगल 9 अगर सपोज यहां पर 2 0 होता पॉइंट की बीच है और इसके उपर बाहर होता चलो 2 0 1 के उपर बाहर होता तो हम लिखते है 2 0 1 अपॉण 9 9 9 बलब जितने डिजट की उपर बाहर उतने 9 लगा दो ओके तो एक डिजट की उपर बाहर था तो हमने एक 9 लगा दिया अब इस सोल कर लेते हैं तो यहां पर क्या जाएगा 9 तो अब स्वाल पर 22 प्लस 9 किनना हो गिया? इस इकोल सो 31 अपान 18 तो देखो यह पी बाइक्यू फॉर्म में होता है यह पी बाइक्यू फॉर्म में और क्यू क्या है यहां पर क्यू है 18 मतलब not equal to 0 तो पूचा था है और स्टेट वाइदा यह हम इसे रैशनल नंबर लिख सकते हैं और नौट सो विल राइट है यह हम इसे रैशनल नंबर के फॉर्म में लिख सकते हैं थैंक्यू क्लासिक्स स्ट्वेल से लेके नीट आयाइटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर होसा आज यह डाउनलोड करे डाउटने टाप यह वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो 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 पर